Hello class ninth student N.c.e.r.t की एक्सरसाइज 7.1 ट्रायंगल और उसका question number 1। In quadrilateral A B C D A C equal A D आपके पास गिवन है and A B bisect angle A so that triangle A B C congruent triangle A B D congruent का साइन है बच्चों ये, और कॉन्जुरेंट जो होता है वो 4 टाइप्स मैंने आपको कल जूम क्लास में बताए कि किस तरह से होता है। ये बच्चों आपका है पिक्चर ए बी सी और डी। आपके पास है एक क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी जहाँ ए सी इक्वल ए डी है, ए सी इक्वल ए डी ये आपके पास गिवन है यहाँ पर। आफ्टर दैट हम ट्रायंगल पिक करेंगे बच्चों, ट्रायंगल ए बी सी, एक तो ये ट्रायंगल पिक करेंगे हम and triangle A B D, एक ए बी सी और एक ए बी डी, इन दोनों ट्रायंगल्स को हमने पिक कर लिया। और उसके बाद आपके पास गिवन क्या है, ए सी इक्वल ए डी आपके पास गिवन है, तो यहाँ लिखिए गिवन जो आपके पास है। और आपको कॉन्जुरेंट करने के लिए चाहिए तीन, तीन चीज़ चाहिए, या तो तीनों साइड चाहिए, या दो एंगल एक साइड चाहिए, या एस ए एस। आपके पास कॉन्जुरेंट किस तरह से होता है, एक तो साइड एंगल साइड से होता है, एक दो एंगल मिल जाए और एक साइड मिल जाए तब होता है, या तीनों साइड मिल जाएं, या राइट एंगल हाइपोटेनियस साइड आपको मिल जाए, R H S right angle hypotenuse side. इन चारों में से आपको एक रूल्स आपको फॉलो करना है। तो ए सी इक्वल ए डी आपके पास साइड है मिल गई और आपके पास गिवन भी थी, दो साइड आपको फाइंड करनी है। आज चलते हैं and A B bisect angle A, A B bisect कर रहा है किसको, एंगल ए को, और जब कोई चीज़ बाइसेक्ट होती है तो ये इक्वल हो जाता है। तो ये आपका हो गया, बाइसेक्ट हो रही है तो ये और ये एंगल आपके इक्वल हो गए। तो angle C A B, angle C A B equal हो गया एंगल किसके बच्चों, बी, बी ए डी के, ये एंगल और ये angle B A D, it means A आपका मिडिल में आना चाहिए। सी ए बी के बजाय आप बी ए सी लिख सकते हैं, चलेगा, बट ए मिडिल में ही आना चाहिए। तो ये आपका बच्चों यहाँ लिखेंगे, क्यों इक्वल है ये, क्योंकि ए बी बाइसेक्ट एंगल ए कर रहा है, इसलिए इक्वल हैं। आपको लिखना होगा कि क्यों इक्वल हैं। अब आते हैं नंबर थ्री, दोनों एंगल के अंदर आप देख रहे हैं ए बी ए बी दोनों के पास है कॉमन, तो A B equal A B आ गया, जो दोनों जो साइड है ए बी दोनों ही ट्रायंगल के पास में है, इसलिए यहाँ लिखेंगे इसके आगे कॉमन। आपके पास तीन चीज़ हो गई। So triangle A B C congruent हो गया ट्राइंगल ए बी डी के। आपको ये भी लिखना होगा कि कौन से फॉर्मूले को फॉलो करते हुए आपने ये कॉन्जुरेंट किया है। तो साइड, ये साइड और ये एंगल, ठीक। तो आपका क्या हो गया बच्चों, साइड एंगल साइड। तो ये भी आपको फॉर्मूला लिखना होगा। तो हर चीज़ के आगे आपको कुछ ना कुछ लिखना होगा जिससे कि देन बच्चों आपका ये ट्राइंगल कॉन्जुरेंट हो गया। किस फॉर्मूले को फॉलो करते हुए, एस ए एस को, ठीक है। उसके बाद उसने एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, what can you say about B C and B D. B C and B D के बारे में आप क्या कहना चाहते हो? तो मैं आपको बता दूं, अगर आप कॉन्जुरेंट कर देते हैं किसी ट्राइंगल को, दो ट्राइंगल को आप कॉन्जुरेंट कर देते हैं तो बची हुई साइड अपने आप इक्वल हो जाती है। तो आप लिखेंगे यहाँ पर B C equal B D, B C B D के इक्वल हो गया, ठीक। इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन हो गया बच्चों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। A B C D is a quadrilateral in which A D equal B C, A D equal और बी सी, ये दोनों आपस में equal, and angle D A B, D A B ये एंगल किसके इक्वल है, C B A, C B A इसके इक्वल। ये दो चीज़ आपके पास गिवन दे रखी हैं। आपको प्रूव करना है कि ए बी डी कॉन्जुरेंट है ट्राइंगल बी ए सी के। तो हम करने जा रहे हैं फर्स्ट पार्ट। तो जो भी आपको ट्राइंगल कॉन्जुरेंट करना है उनको पिक कर लेंगे। Triangle A B C and triangle B A C, और आप चाहो तो इन दोनों ट्राइंगल्स को काट कर अलग कर सकते हैं। A B C, A B और सी तो बच्चों आपका इस तरह से है, ये आपका ए है, ये आपका बी है, ये आपका सी है, और ए बी सी के बाद है ए बी सी नहीं ए बी डी है ये, A B D, A B D and B A C, then A B D, A B और डी इस तरह से आ रहा है बच्चों, पिक्चर में देख सकते हैं आप ए बी और डी। उसके बाद है B A C, B A और सी इस तरह से आ रहा है, ये आपका ए है, ये आपका बी है और ये आपका सी है। तो दोनों हमने काट कर अलग कर दिए। अब दोनों ट्रायंगल्स को आपको करना है कंजुरेंट।
तो सबसे पहले बच्चों हम लेते हैं कि आपके पास क्या गिवन है। आपके पास गिवन है A D equal B C. तो यहाँ देखिए ए डी आपके पास ये रहा और बी सी आपके पास ये रहा, तो आप लिख सकते हैं A D equal B C और ये है आपके पास गिवन दे रखा है क्वेश्चन के अंदर। उसके बाद चलते हैं एंगल पर चलते हैं बच्चों। एक एंगल आपको दे रखा है and D A B equal C B A, D A B, तो डी ए बी तो ये रहा आपके सामने और C B A, C B A ये रहा, तो ये भी आपके पास गिवन हो गया। Angle D A B equal angle C B A, ये भी आपके पास गिवन है। और आपको कितनी चीज़ चाहिए? केवल तीन चीज़ चाहिए, या तो तीनों साइड एंगल साइड चाहिए, या डबल ए एस चाहिए एंगल एंगल साइड, या आपके पास तीनों साइड चाहिए। तो दो चीज़ तो आपके पास क्वेश्चन में पहले से गिवन थी। अब एक चीज़ और आपको ढूंढनी है। आप पिक्चर में देख सकते हैं A B equal A B के है दोनों के पास, तो A B equal A B लिख दीजिए कॉमन, जो दोनों के पास आपको मिल गए। So triangle A B D congruent हो गया ट्रायंगल बी ए सी के। कौन से फॉर्मूले से हो गया? ये आपके पास साइड, ये आपके पास साइड, ये आपके पास एंगल, तो फॉर्मूला लगा साइड एंगल साइड। तो हर लाइन के आगे आपको कुछ ना कुछ लिखना है कि ये आपस में इक्वल क्यों हैं। और अब आपके सामने ये कंजुरेंट हो गया। जब ये कंजुरेंट हो गया तो जो बची हुई साइड हैं वो अपने आप ही इक्वल हो जाती हैं। ये आपका हुआ फर्स्ट पार्ट। चलते हैं सेकंड पार्ट पर। सेकंड पार्ट में लिखा हुआ B D equal A C. अब B D equal A C, B D आपके पास ये रहा और ए सी आपके पास ये रहा, इसी में ही मिल गया सेकंड पार्ट। तो आप लिख दे लिख सकते हैं B D equal A C. और लेकिन ये इक्वल क्यों है? क्योंकि ये यहाँ लिखना पड़ेगा आपको सी पी सी टी लिखना पड़ेगा, congruent parts of congruent triangle के फॉर्मूले से। जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप कॉन्जुरेंट कर देते हैं किसी दो ट्रायंगल्स को तो बाकी बची हुई साइड अपने आप इक्वल हो जाती हैं। किस फॉर्मूले से? C P C T, congruent parts of congruent triangle से। अब चलते हैं पार्ट नंबर थर्ड पर, A B D equal B A C के। अब यहाँ देखिए पिक्चर में A B D, A B D ये एंगल आपको यहाँ मिल गया और बी ए सी आपको यहाँ मिल गया, तो सब आपको यहीं मिल गए। तो आपको लिखना पड़ेगा angle A B D equal angle B A C के। ये क्यों इक्वल हो गया? ये सी पी सी टी के फॉर्मूले से ये भी इक्वल हो गया। ठीक है बच्चों, okay, have a nice day.